नमस्का दोस्तों ये एक फिमेल पाम है और इनकी वर्तमान आयो 35 यर्स है ये बिजनेस वूमेन है इनके प्रोजेक्ट तीन स्टेट में चल रहे और इंटरनेशनल प्रोजेक्ट भी चल रहा है पर इस किस इंडेश्टी में काम कर रहे है वो जानका रही देने के लिए मुझ मिलेगा आपके पाम में बहुत बड़ा स्क्वार यहां पर बणाऊ हुआ है एक यहां पर भी है और एक यहां पर भी भूस्वार ब़फ़श्व ciao की सारी कंट्रीयों में आपका प्रेजन्स रहेगा कई सारी इतने बड़े स्क्वार है झार इसके दूसरे क्या फायदे मिलें उसके बारे मैं भी discuss करूँगा, तो 100% रहेगा और एक पार्ट यहां पर भी मुझे दिख रहा है, अगर यहां पर इस तरह से कोई sign बनती होगी, तो यह भी national international fame दिखाती है, और विदेसी धरती से पैसा कमाने की और, यानि विदेसी धरती से पैसा भी कमाया जाता है, इस sign के पर यह clarify नहीं हो रही है, यह हो सकता, आप बात में भी photograph भेज सकते हो इसका, या आप अपने आप से देख लिजिए, यहां पर अगर पैक है, दोनों तरफ से मुझे पैक है, तो यह भी आपको international, अगर यह नहीं भी होगी, तो इस तरह का जो square बनता है, और इस तरह का square यह जो import-exporter के हाथ में होती है, वो भी आपके हाथ में है, business का volume कैसा रहेगा, तो 100% यह successful woman का palm है, जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी, बहुत कम बाधाय आपके जीवन में, बहुत ज़्यादा बाधाय नहीं है, तो ज़्यादा टेंस लेने की जुरूत नहीं है, बाधाय न उसके सामने जो palm है, वो काफी मजबूत है आपका, अब general analysis करते हैं, यह palm को देखे, तो यहाँ पर एक अच्छी सी sign बन रही, जब इस तरह की sign बनती है, तो व्यक्ति समझदार होता है, और जीवन में, जो opportunity मिलती है, उसे grab करके आगे बढ़ता है, यह palm, rectangle भी है और square-ish भी ही है, तो व्यक्ति मेंती भी होता है, और बैटे-बैटे बोल कर भी कारे करता है, अंगुठा भी काफी अच्छा है, यानि मध्यम personality होगी बहुत अच्छी भी नहीं, और बहुत डाउन भी नहीं, यानि मध्यम type की personality होगी, first falange भी nuclear और second falange, जहाँ ज़रत है तथ्यों के सा बात करने की वहाँ नहीं बात करते होंगे, इस तरह का palm है इनका, अंगुठा है, अब उंगली देखे, तो ये अच्छी खासी band हो रही है, ये जब band होती है, तो व्यक्ति में धर्मिक भावना भरपूर रहती है, और इनके जो falange है, ये नुकीले, इस तरह के नुकीले falange जब होते हैं, तो व्यक्ति impulsive personality होता है, यानि सारा कारे fast होना चाहिए, ऐसी इनकी मानसिकता होती है, इनके falange सारे support है, तो business minded व्यक्ति होता है, और सबसे बड़ी खासियत ये सुर्य की उंगली, ये जब बड़ी होती है, तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा हिमती होता है, औ जनरली महिलाओं के हाथ में ये इतनी बड़ी उंगली नहीं पाई जाती, ये हिम्मत शो करती है, जेब में 50 अजारों और 50 लाग की हिम्मत करनी हो, तो ऐसे लोग कर सकते हैं, इतने daring वाले होते हैं ये लोग, तो ये बहुत बड़ा advantage इनको मिला हुआ है, ये falange मूड रहा तो व्यक्ति पैसा कमाने में expert होता है, पर ये उंगली फर्स फैलेंज तक नहीं पहुच लए, तो व्यक्ति documentation, filing, चीजों को संभाल कर रखना, याज चक्ति, money management और accounts, ये सारी चीजों में व्यक्ति कमजोर होता है, ये successful woman का palm है, मैं आपसे request करूंगा, आप accountant, मैं ध्यान न रखना पड़ेगा, money management वाला भी आपको proper रखना पड़ेगा, नहीं तो यहाँ आप sale बढ़ाते जाओगे, accounts में knowledge नहीं होगा, energy नहीं लगेगी, knowledge तो होगा, energy नहीं लगेगी, तो आप वो growth जो आप expect कर रहे हो, वहाँ पर कहीं न कहीं minus point मिलेगा, तो ये आपको यहाँ प पर भी देखे, तो एक line, दो line और सारी बड़ी line है, ये भी संपन्ता की नहीं है, व्यक्ति सुंदर भी होता है, बोलने की कलाम है, यानि वानी उसकी अच्छी होती है, business sense अच्छा होता है, ये सारे लक्षन इनको मिलते हैं, सबसे बड़ा advantage तो इनके सूर्य परवत पर है, पहले तो यहाँ पर एक star बना हुआ है, और सूर्य परवत पर अगर star होता है, तो व्यक्ति को नाम भी मिलता है, और दाम भी मिलता है, पैसा भी भरपूर मिलता है, और यश भी मिलता है, यानि fame भी मिलता है, इसके बारे में हमने जिक्र करी चुके, इस स्वेर के बारे में मैं भी जिक्रहम कर चुके, एक, दो, और ये तीन, मैंने इस तरह के स्क्वेर वालों को एक कंट्री से नहीं, 60-60 कंट्रीों से काम करते देखा है, इतने बड़े स्क्वेर वालों को, 50-50, 70-70 कंट्रीों से काम करते हैं, और ये स्क्वेर मल्टी मिलियनर भी बनाता है, अगर बड़ा स्क्वेर है तो, छोटे स्क्वेर नहीं, इस तरह के बड़े स्क्वेर व्यक्ति को मल्टी मिलियनर बनाते हैं, ये भी देखा है मैंने, चाहे आपके हाथ में बहुत सारा सूपसाई न भी हो, तो भी व्यक्ति मल संबंद्धों को ऐसा लगेगा अगर इनकी आए एक लाख रुपया मैं एक्जम्पल दे रहा इससे कई गुना ज्यादा होती है कई लोगों के अपाम में इस पाम में भी होगी व्यक्ति एक लाख रुपया भी अगर कमाता है तो आसपास के लोगों को लगता है इस घर की आए दो लाख या पांच लाख योगी उतने अच्छी तरह से रहते हैं यहां पर ट्राइंगल भी बन रहा है तो यह भी व्यक्ति को धन भी देता है और मन की सारी इच्छा है पूरी करवाता है शुक्र वले वाला पाम है मैं इनके क्लोज अप का ही यूज करता हूँ काफी क्लियर क्लोज अप है यह शुक्र वले वाला पाम है अगर यह जन्म से होगा तो व्यक्ति परिवार जन्म लेते ही परिवार संपन बनता है और बाद में आता है तो भी व्यक्ति को ये शुक्रवले है तो जहां आम इंसान एक हजार कमाता वहाँ ये लोग लाखो और इस तरह के हाथ वाले तो करोणों कमाते ये इतना बेस्ट हाथ है Multiple property की sign भी आपके हाथ में clear cut बनी हुई है कई तरह की property आपके हाथ में आएगी और शुर्य रेखा देखिए यहां से ही operator हो रही है और दो-दो multi talented व्यक्ति होता और दो-दो शुर्य रेखा है तो comfortable income भी देती है व्यक्ति को और यश भी देती है यहां विद्या रेखा भी बनी हुई है पर दो बनी हुई है व्यक्ति बेसिक knowledge अच्छा खासा रखता है पर लोग इनको पूछ-पूछ कर भी काम करते हैं पर इनको घमन भी रहता है अपने ग्यान पर यह भी एक minus point रहता है अब एक line है यहां से चली जो विद्या से धन प्राप्ति की और इशारह जा रहा है एक line regular income भी दिखा रही है यह एक और line है तो इस तरह से continue line बनी हुई है तो multiple income इनके हाथ में और बुड़ा पे तक income आती रहेगी और बहुत बार इस तरह से अगर square बन जाता है यहां पर तो पुस्तेनी जमीन जायदात का भी लाब मिलता है रेक्टी को तो यह भी सोभग्य इनको प्राप्त होगा और बुड़ा पे तक income आती रहेगी कोई problem दिखने ही रही है और एक line जब इस तरह से जाती है और यह भी sun mount से चल कर Jupiter पर जा रही है और ऐसे लोग 100% successful रहते हैं 100% जब इस तरह की रेखा होती है तो काफी progressive पाम है यह और complete flat है आलस क्या होता है इनको पता ही नहीं होता गुरु परवत पर देखे अगर यह square complete होता होगा तो व्यक्ति 32 साल के पहले कोई न कोई property खरीता है और 36 साल में authority position पर पहुचता है second अगर इतना बड़ा square होगा तो बोलने के कारे में तो महारत हासिल होती है साथ में बड़े घर में रहने का सोभाग्य भी प्राप्त होता है तो यह सारे advantage इनको मिलेंगे और यह जो line है यह multiple income शो करती है व्यक्ति के जीवन में सेवा भावी होते पामिष्ट्री astrology इस तरह के जो mystery science होते है उसमें interest भी जाता है और केवल पैसा नहीं कमाते कहीं न कहीं सेवा का भी भाव होता है तो इस तरह का पाम है और Jupiter Mount जरा भी दिश्टब नहीं है काफी बढ़िया Jupiter Mount है तो ऐसे लोगों को सांसारिक और पारियरिक सुख भी उत्तम ग्रेड का मिलता है यहां पर देखे तो अंदुनी मंगल भी मजबूत है तो सारिक अंगली दबाने से अगर दबता होगा तो सरीर की एनरजी मद्यम होगी और अगर यह थोड़ा सा भी कड़क होगा तो अंदर की एनरजी यानि जो सरीर की एनरजी है वो काफी अच्छी होती है हाँ थोड़ा सा उभार रहता है चाहे महिला हो या पुरुष हो कहीं न कहीं अब शब्द बोलने की आदत होती जरूर है पुरुष बहुत जादा बोलता है महिला बन कमरे में बोलती है पर बोलती जरूर है और यह जीवन भर रहता है पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है कम होता है और ऐसे लोग जिनका बारी मंगल और अंदूरी मंगल अच्छा हो प्रोपर्टी खरीदते रहनी चाहिए तो काफी लाब प्राप्त होगा बारी मंगल भी अच्छा है इस तरह का ब इस तरह के लोग हिम्मत ही होते और जब किसी से मिलते तो एनरजी के साथ मिलते अब इन्होंने इंटरनेशनल चीज पुछी तो यह चंदर परवत को देखिए कितना सुन्दर परवत है 100% इनको पानी अच्छा लगता होगा दूट से बनी वस्तुए बहुत अच्छी लगती होगी विदेश से संबंद आता ही है परचेसिंग पावर बहुत पाउर्फुल होता है नई नई चीजे करने का शौक होता है और यह लोग जब पैसा कमाते तो घर के फरनीचर भी देखने लायक होते या होफिस के फरनीचर भी देखने लायक होते उसमें पैसा खर्च करते जीवन रेखा से एक साखा पूरी चन्रपरवत पर जा रही है इस तरह के लोगों का विदेश में आना जाना भी संबंभ होता है और जीवन रेखा पूरी घुमकर यहां चल रही है शुक्र को घेर रही है तो परिवारिक सोच वाला इनसान भी रहता है कहीं बार भी गया तो परिवार से टच रखता है और यहां पर फोक बनता है तो व्यक्ति के जीवन में यात्राए ज़ादा रहती है दहन के मामले में काफी रिलेक्स देंगे और जितनी भी line है, मोटी है, यह luxurious life की और इशारा करती है, पैसा भी जादा आता है, life भी luxurious होती है, तो कोई चिंदा वाली बात ही नहीं है यहाँ पर, अब इनकी हिर्दे रेखा को देखे, तो complete यहाँ से चल कर ऐसे चल रही है, यह जो line है, यह परिवार के लोगों को परिश बचपन से आदर्स बना लिये रहते हैं, उसी आदर्स ओपर चलने की कोशिस करते हैं, उसमें जरा भी 19-20 हुआ, तो इनको गुस्सा आता है, यह तो हो गया पारिवारिक, पर जब commercial level की बात आती है, तो यह लोग system से काम करने वाले लोग होते, हाथ के नीचे के लोगों से ज़्यादा energy से काम ले पाते हैं, और ज़्यादा successful रहते हैं, तो इतना advantage इनको मिलता है, दूसरी highlight है इनके हाथ में, double mind line, अब यह यहाँ पर लगता है कि यह जैसे line चल कर, यह इस तरह से जा रही है, पर यह double mind line है, मैंने बहुत nutrition किया, यह यहाँ से शुरुआत हो रही है और यह ऐसे चल कर सीधी जा रही है, और यह सीधी चल कर यहाँ चल रही है, और यहाँ पर एक yellow sign है, पर आपके हाथ में double mind line होने से इस yellow sign का इतना impact नहीं आएगा, यह period होगा आपके जीवन का, उम्रल लगबग 44 से लेकर 52, पर जब double mind line होती है, तो उसका effect निल बटा निल ह हो जाता है, नहीं तो अगर single mind line होती, तो यहाँ पर आपको काफी तकलिफों का सामना करना पड़ता, पर double mind line होने के कारण कोई problem नहीं है, और यह double mind line सुरवात हो रही है आपके जीवन में, उम्र नहीं नहीं तो भी 25-26 के आसपास से, यहाँ से आप एक साथ चाचार पाच काम करने चालू कियोंगे, communication में master बनता है, जब double mind line होती है, और बहुत sharp mind का होता है, और यह double mind line व्यक्ति को growth भी देती है, development भी देती है, और चंद्रपरवत की और जुक रहे हैं तो imagination पावर बढ़ाती है, धर्मिक्ता बढ़ाती है, घर में किसी एक व्यक्ति को ज्यादा बोल बोल करोंगे, बस यह minus point रहेगा, अब आपकी जीवन रेखा पर चले, तो जीवन रेखा पर, अगर यह cut करके आगे बढ़ती है, तो यह राव रेखा है, यह लगबग 28 के आसपास कोई न कोई तकलिफ आईगी होगी आपको, एक हलकी सी राव रेखा, 37 या 36 के आसपा आपको काट रही है, 38 में एक आपशूट मिल रहा है, और इसके द्वारा एक ट्राइंगल बन रहा है, यहाँ दो से तीन प्रापर्टी भी आप खरीज सकते हो इतने पिरियड में, आपने खरीदी भी होगी, फिर उसके बाद 43 में एक राव रेखा काट रही है, एक राव चल रहे एक 50 के आसपास है, 55 के आसपास है और एक आपशूट आपको लगबख 61 के आसपास है, इतने आपशूट भी मिलेंगे और बहुत सारे ट्राइंगल भी बन रहे हैं, तो प्रापर्टी अभी आपके पास भरपूर आएगी, प्रापर्टी का सुख आपको भरपूर मिलने वाला है जीवन में, और जीवन रेखा काफी हुटतम है, और ये पिरियर में आपको जब राहूरेखा, मैंने पिरियर बताए, दो राहूरेखा strong है आपके हाथ में, एक ये वाली और एक थोड़ी सी ये, ये थोड़ी ज्यादा strong है, यानि उम्र लगबख 43 वाली थो यह दो राव रेखाओं में आपको थोड़ी सी ज्यादा तक्लिफ आए कि बाकी की राव रेखा बहुत हलकी है ज्यादा टेंस लेने की जुरत नहीं और जीवन रेखा काफी उत्तम है तो सरीर हमेशा छररा नॉर्मल बना रहेगा ना ज्यादा मोटा पा रहेगा ना ज्याद से लाप प्लस लोगों का सयोग अच्छा मिलता है और यह चल कर सीधी उपर तक जा रहे है एक फेट लाइन आपकी यहां से डवलब हुई यह उम्र होगी लगबग 26-27 के आसपास से और इस पर एक कट आया यह उम्र कट आई होगी लगबग 27-28 के आसपास जो यह राव रे हासा यह सीधा कट है यह लगबग 33-34 के बीच में आपको कोई न कोई खर्चाया होगा जीवन में एक यह रेखा काट रही है यह आपको 37 में और इस लाइन पर 39 में एक ही रेखा आपको दो हलका सा नुकसान देगी आपको जीवन में एक कट आपको यहां पर मिल रहा है यह यह भी हलका है कोई ज्यादा नहीं है एक 44 में एक 46 में और यह इन्वेस्मेंट्स हो हो रहा है एक उम्र 49 में और एक 47 में और यह भी सारे इन्वेस्मेंट है 53-55 में यह कट आपको उम्र थोड़ा सा प्राब्लम देगा लगबग यह उम्र होगी आपकी इच फिप्टी कोई ज्यादा प्राब्लम नहीं सीधी रेखा काट रही है और जब भी बाकी की यह रेखा कोई कट नहीं है तो इतना सा प्राब्लम रहेगा बाकी अच्छा खासा प्रोग्रेस आपके हाथ में लिखा हुआ है आगे बढ़िए सुन्दर पाम है आशा रखता हूं आपके पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद